Hello students, a very warm welcome to CVC classes, Clear Vision classes by KC. तो आज जो वीडियो पार्ट है वो video Part -2 है, तो इसके लिए पहले आपको video Part - 1 देखना पड़ेगा। टॉपिक आपका यही है Kautilya's War Philosophy। इसका अगर आपने video Part - 1 नहीं देखा तो check the description below and वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, आप उस, उस पर जाकर फर्स्ट वीडियो जो है इसकी Part - 1 देख सकते हैं। तो आज वही टॉपिक जो कंटिन्यू हो रहा है, ठीक है, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो यहाँ पर पहले जो मैंने, अ, वीडियो डाली थी उसमें मैंने दो चार चतुरंगिनी जो चतुरंग बल था उसकी चार सेनाएँ थी, उसमें जो चार सेना में से दो सेनाएँ थी उनके बारे में डाला था। वो कौन सी थी? Horse and horses and elephantry, वो सेना के बारे में मैंने उसमें, अ, वीडियो बनाया था। अब जो बची हुई दो फोर्सेस हैं मैं उनके बारे में बात करूंगी। पहला है आपका chariot army and second is infantry army. ये दोनों चार सेना मिलकर एक सेना बनाते थे ऑफ कौटिल्य, ठीक है, ये बात आपको क्लियर हो गई होगी अब शायद। अब आते हैं चैरियट आर्मी के थोड़े से काम पर, ठीक है, कि चैरियट आर्मी एक्चुअल में क्या करती थी, उनके क्या काम होते थे। तो सबसे पहला पॉइंट है यहाँ पे आर्मी डिफेंस। आर्मी डिफेंस मतलब क्या होता है? अपनी खुद की रक्षा करना, अपनी आर्मी की रक्षा करना। सेकंड पॉइंट बताता है obstacle in the path of Chaturangini सेना। जो भी आपकी एनिमी है, जो भी आपके शत्रु हैं, उनकी जो सेना है उसके मार्ग में अगर आप कोई दिक्कत पैदा करते हैं, कोई मुसीबत पैदा करते हैं, तो वो चीज़ हो जाती है आपकी, ये इनका काम हो जाता है चैरियट आर्मी का। सेकंड पॉइंट हो जाता है। नेक्स्ट आते हैं हम कैप्चरिंग एनिमी सोल्जर्स, यानी कि जो एनिमी है हमारे, जो हमारे शत्रु हैं, उनकी सेना में से जो सोल्जर्स हैं, अगर कुछ हम उनको कैप्चर कर पाएँ, कुछ, कुछ को पकड़ पाएँ, तो वो भी एक उनका काम हुआ करता था हमारे चैरियट आर्मी का। क्लियर हो गया। अब आते हैं फोर्थ पॉइंट पर। अब हमारे कुछ सेना, अ, सेना के लोग ऐसे होंगे, कुछ सेना के सोल्जर्स हमारे ऐसे होंगे जो कि वहां पर भी हो सकता है पकड़े जाएं, यानी कि दूसरी सेना द्वारा पकड़े जाएं, तो उन सेनाओं को बचा, उन सेनापतियों को बचाना, ये भी तो हमारा काम होना चाहिए। तो ये भी एक चैरियट आर्मी का हमारा काम बन जाता है। नेक्स्ट आते हैं gather the scattered army. Scattered army मतलब जो तितर बितर आर्मी हो चुकी है हमारी, अगर हमारी आर्मी के बंदे एक साथ नहीं रहेंगे तो क्या हम एक, एक इंसान या फिर दो इंसान उनसे लड़ पाएंगे? नहीं, अगर हम ग्रुप में हैं तभी हम लड़ पाएंगे। तो वो चीज़ है कि हमको एक साथ रहना पड़ेगा, हमको गैदर्ड होके रहना पड़ेगा, इकट्ठा होके रहना पड़ेगा। तो इसलिए जो स्कैटर हो गई है आर्मी, यानी कि जो, अ, इधर तितर बितर हो गई है, उसको स्कैटर, उसको गैदर करना, ये भी हमारा एक काम हुआ करता था चैरियट आर्मी का। नेक्स्ट आते हैं सिक्स्थ पॉइंट पर। अब आपने जो अपने लिए किया उनके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए जस्ट अपोजिट करना पड़ेगा, उनका, उनका जस्ट उल्टा करना पड़ेगा। अगर आपने अपनी आर्मी को एकदम बना के रखा है तो उनकी आर्मी को आपको तोड़ के रखना पड़ेगा। तो डिसइंटीग्रेट मतलब आपको उनकी छितर बितर आर्मी को करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये भी एक उनका काम हुआ करता था। एंड लास्ट पॉइंट जो है वो है इस तरह से भाई शोर मचा लो कि तुम्हारी आर्मी का इतना बोलबाला कर दो कि सामने वाला अपने आप डर जाए और you know ये सोचे कि भाई बहुत बड़ी सेना है, बहुत ही ताकतवर सेना है जिससे हम लड़ने जा रहे हैं, उनका मनोबल आप पहले ही डाउन कर दो। तो वो आप कैसे कर सकते हैं, अपना इस तरह से बोलबाला करिए, इतना नॉइज करिए, इतना शोर मचाइए कि वो सामने वाला खुद ही डर के बोले कि भाई इनसे लड़ना शायद हमारे लिए मुश्किल होगा, या फिर वो खुद ही you know उसका मनोबल गिरा दीजिए, उनका कॉन्फिडेंस गिरा दीजिए, तो आपने आधा काम तो ऐसे ही कर लिया, है ना। तो ये हो गया इनका लास्ट पॉइंट। तो आपने चैरियट आर्मी के बारे में पढ़ लिया, चैरियट आर्मी हमें किस तरह से you know इनकी काम करती थी और क्या क्या उनके काम होते थे वो पढ़ लिया। अब मैं आपको बताऊंगी कि कितने चैरियट्स हमारे उनके आर्मी के पास थे, यानी कौटिल्य सेना के पास कितने चैरियट्स हुआ करते थे। तो उनके पास लेंथ और हाइट के बेसिस पे सेवन चैरियट्स थे एंड यूजेस के बेसिस पे सिक्स टाइप्स थे। समझ रहे हैं, मतलब लेंथ मतलब आपकी लंबाई, हाइट मतलब ऊंचाई, इन दो के बेसिस पे सिर्फ और सिर्फ हमारे पास सेवन चैरियट्स थे। सेवन चैरियट्स मतलब सात रथ थे और सिक्स टाइप्स ऑफ चैरियट्स यानी कि छह प्रकार के रथ थे हमारे पास यूजेस के बेसिस पे, यानी कि ये वॉर टाइम पे यूज हुआ करते थे, इनका इस्तेमाल हुआ करता था। तो शायद ये वाला पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा अब, है ना। अब आते हैं सेकेंड पॉइंट पर। अब आपको ये जानना भी जरूरी है कि कौन से वो सिक्स चैरियट थे जो कि हमारे यूज में आया करते थे, कौन से ऐसे चैरियट थे जो हमारे यूज में हुआ करते थे। तो वो थे देवरथ, पुण्यरथ, परिमाणिक, सांग्रामिक, परपूराभियानक एंड विनायक। ठीक है, तो ये छह पॉइंट्स अगर आप याद कर लें तो डेफिनेटली आपका जो आंसर है वो इंप्रेसिव बन जाएगा। एंड you know कोशिश करिएगा ये याद हो जाए आपको, ठीक है, वरना अगर आप ये पॉइंट्स भी लिख के आ जाए तो भी इनफ होगा, बट ये बना ये लिख दें तो डेफिनेटली अच्छा ही होगा, है ना, अच्छा आंसर आपका बन जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, अब हमारे पास आते हैं इन्फेंट्री। हमने पहला पॉइंट कंप्लीट कर लिया, चैरियट आर्मी के बारे में पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे इन्फेंट्री। इन्फेंट्री सेना क्या करती थी, उनका काम क्या होता था, उसके बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं। तो इन्फेंट्री के बारे में आप ये थोड़ा सा जान लें कि इनके पास six types of six parts of infantry हुआ करते थे, यानी कि इन्होंने अपनी इन्फेंट्री को सिक्स पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ था। अब वो सिक्स पार्ट्स कौन कौन से थे वो पढ़ लेते हैं। सबसे पहले इनके पास थी फंडामेंटल फोर्स। फंडामेंटल फोर्स होती है मौलबल। इसमें क्या होता था कि इनका काम हुआ करता था कि अपनी जो कैपिटल है, अपनी जो राजधानी है उसको बचाओ। सेकेंड पॉइंट हुआ करता था कि ये बाप दादाओं के टाइम की चली आ रही सेना है, यानी कि इसमें बाबा भी उनके, किसी एक इंसान के बाबा हैं, किसी दादाजी मतलब, और किसी के पापा, फिर वो खुद, तो फैमिली से जो चली आ रही सेना है उसको हम कहेंगे फंडामेंटल फोर्स। उसी में मौल बल में ऐसे लोग मिला करते थे, कंसिस्टेंट सोल्जर्स। ठीक है, आप समझ रहे हैं एक फैमिली के कंसिस्टेंट सोल्जर्स जो हैं वो आपको इसमें मिलेंगे। फिर इनको कहाँ डिप्लॉय किया जाता था, ये कैसी सेना थी, किस लेवल तक की सेना थी? तो भाई ये जो सेना थी ये बहुत ही खतरनाक जगहों पे डिप्लॉय की जाती थी, जहाँ पर जो प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा हुआ करता था वॉर्स का, और जहाँ पर you know लड़ाई का सबसे मेन मुद्दा कह लो, जहाँ पे मेन पॉइंट, जहाँ पे you know खतरनाक एरिया है, जहाँ पे बहुत थोड़ा सा भयानक जगह है, वहाँ पर इन्हें डिप्लॉय किया जाता था। तो मॉल बल के बारे में मुझे लगता है आपको क्लियर हो गया होगा। तो let's get move to the second point. अब आते हैं सेकंड फोर्स पे। तो सिक्स टाइप्स ऑफ फोर्सेस पढ़ रहे हैं, तो पहला तो फोर्स आपने मैंने बता दिया आपको फंडामेंटल फोर्स। नेक्स्ट आते हैं भृतक फोर्स। भृतक फोर्स मतलब भृतक बल।
इनको क्या होता था, इनके काम हो, इनका काम तो कुछ नहीं, लेकिन काम होता था इनका, लेकिन इनको क्या होता था कि सैलरी मिलती थी उसकी, ठीक है, ये सैलरी पाते थे उस चीज़ का, अपने काम का, और इनको तब हम यूज़ करते थे जब हमारे पास इफेक्ट जो है हमारा कम पड़ जाता था। अगर कोई वॉर लड़ रहे हैं हम, मतलब ये जो कौटिल्य सेना है, हमसे आप समझ रहे हमसे आप समझ रहे होंगे कि हम मैं कौटिल्य की सेना की ही बात कर रही हूँ। अब आते हैं थर्ड पॉइंट पे हमारे ग्रेड फोर्स, यानी कि श्रेणी बल। अब ये क्या करते थे, ये फाइट करते थे बट गैंग फॉर्म करके, गैंग फॉर्म मतलब ग्रुप फॉर्म करके ये फाइट किया करते थे। नेक्स्ट आते हैं हम फ्रेंडली फोर्स पे। फ्रेंडली फोर्स क्या करते थे, army of a friendly army. Friendly army का मतलब क्या होता है कि हमने अपने दोस्त राजा, जो हमारे जैसे दोस्त होते हैं उसी तरह से हमारे राजा भी दोस्त हुआ करते थे, तो उनके जो, उनकी जो आर्मी है उनको हमने लेना और अपनी, अपनी आर्मी में ऐड करके अपने आप को और थोड़ा मजबूत कर लेना। तो ये चीज़ होती थी फ्रेंडली फोर्स का काम, और इनको हम सेकंड फ्रंट में रखते थे, यानी फर्स्ट फ्रंट में नहीं रखते थे, ये चीज़ याद रखिएगा। नेक्स्ट आते हैं हम अनफ्रेंडली फोर्सेस पे। अब अनफ्रेंडली फोर्सेस क्या होती हैं, अगर ये मित्र सेना है तो ये कौन सी होगी, ये अमित्र बल कहलाएगा। क्लियर हो गया। इन ये कौन सी आर्मी होती थी, ये कैप्चर्ड आर्मी होती थी एनिमी, एनिमी सेना की, ठीक है, हमारी जो शत्रु सेना है उनकी कैप्चर्ड आर्मी हुआ करती थी। क्लियर हो गया होगा ये चीज। उसके बाद ये फाइटिंग के अलावा क्या क्या और काम किया करते थे, इनका होता था काम डिगिंग ट्रेंचेस, यानी ये गड्ढे वड्ढे खोदना, अपना सामान जो है हमारा वो इधर से उधर कर, कर लेना, डिलीवरिंग लॉजिस्टिक्स मतलब इधर से उधर आपका सामान जो है डिलीवर करना। तो ठीक है, समझ आ गया, क्लियर हो गया ये चीज, उनसे हम काम लेते थे बढ़िया वाला, ठीक है। अब आते हैं सिक्स पॉइंट पर, आठवीं फोर्स, आठवीं बल, ठीक है। अब ये क्या करता था, ये होती थी जंगली जातियों की सेना, यानी कि वाइल्ड कास्टर्स, ठीक है। ये क्या करते थे, जब राजाओं को जरूरत होती थी जंगलों में जाने के, जाने के बाद वहां पर अगर रास्ता, रास्ता भटक गए, वहां पर रहने सहने का जो भी काम हुआ करता था जंगलों का, वो सारा का सारा आठवीं फोर्स देखा करती थी। ये गाइड की तरह काम क्या करते थे वहां पर, जब हमारे, हमको किसी एनिमी की जगह पर जाना होता था जंगलों के थ्रू। क्लियर हो गया होगा ये शायद आपको। अब ये तो हो गए six types of infantry, six parts of infantry of Kautilya. अब मैं आपको ये बताऊंगी कि हमारे पास चर कितने हुआ करते थे, यानी कि कौटिल्य सेना के पास चर कितने थे। तो टू टाइप्स ऑफ चर हुआ करते थे, ये चीज आपको समझ आ जानी चाहिए कि दो टाइप्स ऑफ हमारे पास चर हुआ करते थे। चर मतलब होता है कि जो इन्फॉर्मेशन इधर से उधर कर, कर पाए, ठीक है। तो इसमें दो टाइप्स ऑफ चर कौन से हुआ करते थे, first is institution variable, second is communication variable, ठीक है। अब इंस्टीट्यूशन वेरिएबल मतलब संस्थाचर जो होते थे फाइव टाइप्स, ठीक है, जिनके होते थे फाइव टाइप्स, और कम्युनिकेशन वेरिएबल मतलब संचार चर जिसके होते थे four types. Now it must be clear now, ठीक है। अब आते हैं संस्थाचर में क्या होता है, ये होता है इंस्टीट्यूशन वेरिएबल। ये सिर्फ और सिर्फ हमारे स्टेट के अंदर का न्यूज जो है वो करते थे इधर से उधर, ठीक है। इनमें कौन से कितने वो होते हैं, इसमें फाइव टाइप्स है, मैंने आपको बताया फाइव टाइप्स कौन कौन से हैं, काप्टिक, उदास्थित, गृहपतिक, वैदेहिक एंड तापस, ठीक है। फिर से एक बार बता देती हूँ आपको वो कौन कौन से हैं, काप्टिक, उदास्थित, गृहपतिक, वैदेहिक एंड तापस, ठीक है।
तो ये कहाँ के होते थे? इंस्टीट्यूशन वेरिएबल मतलब संस्थाचर। ये कहाँ कहाँ की न्यूज़ से कलेक्ट किया करते थे ये? ये सिर्फ अपने स्टेट्स की न्यूज़ कलेक्ट किया करते थे, ठीक है, ये क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं सेकंड वाले वेरिएबल पर, यानी कि कम्युनिकेशन वेरिएबल, संचार चर, ठीक है। संचार चर क्या होता है? ये परफॉर्म करते थे task by going to the other states, ठीक है। अदर स्टेट्स का मतलब होता है दूसरे स्टेट्स में जाकर, दूसरे राज्यों में जाकर ये वहां पर काम किया करते थे, अपना जो भी टास्क है वहां पे परफॉर्म किया करते थे। इनमें होते हैं फोर टाइप्स, जो कि हैं पॉइंट, शार्प, लॉजिस्टिक्स, बेगर। इनमें फोर पॉइंट्स हिंदी में बता देती हूँ, सूत्री, तीक्ष्ण, रसद एंड भिक्षुकी, ठीक है, ये बहुत ही क्लियर हो गया होगा। अब आपको एक चीज और बता देती हूँ कि कैसे इनका अपॉइंटमेंट होता था। ये जो चर और डिटेक्टिव्स हुआ करते थे, तो इनकी आर्मी में हम किस तरह से इनको अपॉइंट किया करते थे, तो क्या मेन हमारे पास ऐसे फोकस हुआ करते थे जिन पर हम इनको अपनी आर्मी में लिया करते थे, यानी ये कौटिल्य अपनी आर्मी में लिया करते थे। आपको समझ आ, आ रहा होगा शायद ये। तो सेंटली कास्ट मतलब वो बंदा स्वदंश जात का होना चाहिए, उसको जात पात से रिलेशन नहीं होना चाहिए उसका ज़्यादा, ठीक है, उसको जात पात नहीं दिमाग में बैठा होना चाहिए उसके। रॉयल डिवोटी, वो राजभक्त होना चाहिए, अगर वो राजभक्त नहीं है तो वो आपके साथ ही गेम खेल सकता है, तो ये चीज़ वो लोग पहले से ध्यान रखते थे। रिलायबल होना चाहिए, रिलायबल मतलब होता है विश्वसनीय होना चाहिए, अगर वो बंदा विश्वसनीय नहीं है तो मैंने कहा कि वो आपके साथ ही गेम खेल लेगा, तो इस चीज़ का वो बहुत ध्यान रखते थे, ठीक है, कि बंदा विश्वसनीय हो, विश्वसनीय, विश्वास के लायक हो, ठीक है। स्किलफुल इन डिस्गाइजिंग, ये क्या होता है, उसको नॉलेज होनी चाहिए, एक तो जैसा देश वैसा भेष, ठीक है, ये वाला चीज़ है यहाँ पर कि भाई जैसा देश है वैसा ही भेष है उसका, ठीक है। अगर कंट्री है जहाँ पे जैसे मर्चेंट्स हैं वहाँ पे वो वैसा अपने आप को बना लेता है, ठीक है, तो ये चीज़ उसके अंदर स्किल्स होनी चाहिए। नॉलेजेबल ऑफ मैनी लैंग्वेजेस और आर्ट्स, ठीक है, बहुत सारी उसको भाषाएं आनी चाहिए और उसको बहुत सारी कलाएं का, कलाओं का भी नॉलेज, ज्ञान होना चाहिए। क्लियर हो गया ये चीज़, ज्ञान होना चाहिए उसको बहुत सारी लैंग्वेजेस का और कलाओं का, ठीक है, क्लियर हो गया, ठीक है। अब आते हैं कि ये तो हो गई फोर्सेस की बात, अभी तक हमने चारों फोर्सेस के बारे में बात कर ली है, ठीक है। अब कौटिल्य का दूसरा फोकस क्या हुआ करता था, यानी कि कौटिल्य और कौन सी चीजें थी जिन पर ध्यान रखते थे, तो वो चीजें थी समय समय पर वो अपने आर्मी की फुलफिलमेंट पर भी ध्यान रखा करते थे। फुलफिलमेंट मतलब जो भी कैंप्स में ज़रूरत होती थी, कैंप मतलब समझ रहे होंगे आप, ठीक है, जितने भी you know आपका कैंप लग रहा है, मिलिट्री नीड्स हैं, जो भी हमारे टेंट लगाए जाएंगे, ठीक है, या हमारे रोड्स लगाए जाएंगे, या फिर रोड्स बनाए जाएंगे, या फिर ब्रिजेस को बनाया जाएगा, तो इन सब चीज़ों पे भी वो पूरा ध्यान रखा करते थे, ठीक है। सेकेंड पॉइंट पे आते हैं, necessary to take special department along with it. एक विशिष्ट डिपार्टमेंट था, एक विशिष्ट विभाग था इनके पास जिसको वो साथ में ले जाना बहुत ही ज़रूरत समझते थे, वो बहुत ही उसकी इंपॉर्टेंस समझते थे। क्लियर हो गया ये चीज़, जो कि इन सबको, इन सब की देखरेख किया करता था।
अब क्या होता था कि इन्होंने नेवी के लिए भी, यानी कि जल विभाग के लिए भी एक chief of the naval staff जो है आपका अपॉइंट किया था, यानी कि नेवी के लिए भी एक चीफ अपॉइंट किया था ताकि वो किस चीज़ का ध्यान रख सके, नेवी यानी पानी में जितने भी काम चल रहे हैं वहाँ का सारा ध्यान जो है वो chief of the naval staff आपका रख सके, चाहे वो आपका डिस्ट्रॉय करना हो एनिमी बोट्स को, चाहे वो अपनी खुद का बोट्स का देखरेख करना हो, या फिर अपने खुद के लोगों का वहाँ पर ध्यान रखना हो, वो कौन देखे, सब chief of the navy को पूरा संभालेगा। तो आप एक चीज़ याद रखिएगा कि चीफ्स हमारे अभी नहीं है, अभी से ही नहीं है, ये बहुत पहले से हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हो जानी चाहिए आपको। अब आते हैं थोड़ा सा लास्ट पॉइंट है हमारे पास, सिविलियन फोर्सेस। <clears throat> तो क्या होता है कि ये सिविलियन फोर्सेस भी रखते थे। सिविलियन फोर्सेस में क्या होता था कि उनको भी you know सिखाया जाता था, उनको भी ट्रेनिंग दी जाती थी, अपॉइंट किया जाता था। कैसे? मैसेंजर्स के तौर पे, स्पाइस के तौर पे। क्लियर हो गया? मैसेंजर मतलब ये जो आपके वो होते हैं जो मैसेज पहुंचाते हैं इधर से उधर, यानी कि आपका संदेश इधर से उधर करते हैं वो, और स्पाइस मतलब आपके ये गुप्तचर, ठीक है, समझ रहे हैं आप। स्पाइस मतलब आपके जो खुफिया जो लोग होते हैं, खुफिया एजेंसीज में काम करते हैं, आप समझ रहे होंगे कि स्पाइस क्या होता है, ठीक है। तो ये था Kautilya's War Philosophy मेरे तरफ से। एंड अगर आपको समझ आया हो और आपका जैसा भी कमेंट हो, ठीक है, चाहे अच्छा हो, मतलब आपको जो चीज़ अच्छी लगी हो तो ज़रूर कमेंट करके बताएं, बुरी लगी हो यानी कि बुरी मतलब आपको नहीं कोई चीज़ समझ आ रही हो तो ज़रूर उसको भी मेंशन करें कमेंट में। एंड Notes चाहिए तो प्लीज़ Notes के लिए भी आप बताइएगा कमेंट में एंड कमेंट सेक्शन में जाके। एंड आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। फर्स्ट पार्ट जो है वो भी देख लीजिएगा, सेकंड पार्ट जो है वो भी देख लीजिएगा। अगर एज इट इज़ पेपर में जाके लिखते हैं तो डेफिनेटली आप 80% से अबव स्कोर कर रहे हैं, ठीक है, चाहे वो हिंदी वाला बच्चा हो चाहे वो इंग्लिश वाला बच्चा हो, दोनों ही के लिए बात कर रही हूँ मैं, ठीक है। तो thank you so much for viewing this video and do subscribe, like and share this channel. Thank you so much.